राजनीति का मौसम चल रहा है, अभी बिहार के चुनाव खत्म हुए हैं। नेताओं की बड़ी बुरी आई है, जो हार गए हैं वो समझो एकदम निराश बैठ गए हैं। एक नेताजी सुबह एक कुत्ते के साथ अपने कुत्ते को टहलाने निकल पड़े। सामने से एक लड़के ने पूछा, और भाई इस गधे के साथ कहाँ जा रहे हो? नेता बोला, अंधा है क्या, दिख नहीं रहा ये कुत्ता है। लड़का बोला, चुप रहे, मैं कुत्ते से पूछ रहा हूँ। राजनीति की अपनी समस्या है, लेकिन साहब नेताओं के बारे में बहुत कुछ कविताओं में लिखा गया, बहुत सारे विषय उठाए गए, लेकिन एक बात समझ लीजिए, जो आदमी एक बार नेता हो गया फिर वो जीवन में कभी आदमी नहीं हुआ। राजनीति पर जिन्होंने इस सलीके से व्यंग्य कसे हैं, मैं तो उनके बारे में सिर्फ ये कहता हूं कि जिनका मुंह नहीं कविता करती है उनकी आंत, उनका नाम है श्रीकांत। जोरदार तालियां बजाकर उन्हें आमंत्रित करिए।
प्रशस्ति स्टूडियो में आकर के आज मुझे ऐसा लग रहा है जैसे डिजिटल बैकुंठ में आ गए हों। आप लोग तो तालियां बहुत अच्छी बजा रहे हैं और हमको तो ऐसा लगता है बजाने पर जब उतर आते हो तो पता नहीं कहाँ कहाँ किस किस की बजा देते हो। और अब तो और अब तो ऐसी बजाने लगे हो चैनल वाले पता नहीं लगा पाते हैं कि बनेगी किसकी।
क्या बात है, वाह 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 वाह,
मैं एक छोटी सी क्षणिका आपके बीच में रखता हूँ, सुनिएगा।
स्वागत श्रीकांत जी, स्वागत।
मैंने एक सब्जी वाले से पूछा टमाटरों का भाव।
हाँ,
मैंने एक सब्जी वाले से पूछा टमाटरों का भाव, वो बोला चार रुपए पाव। मैंने कहा कुछ सही लगा लो, तो उसने पहले मुझे घूरा, फिर टमाटरों को कर इशारा बोला, ये मोल भाव करने लायक नहीं है।
क्या बात है,
अरे बाबूजी ये टमाटर हैं, कोई विधायक नहीं है।
आहा भाई जिंदाबाद भाई, वाह वाह वाह, बहुत खूबसूरत भाई, बहुत बढ़िया।
अरे बाबूजी ये टमाटर हैं, कोई विधायक नहीं है।
हाँ हाँ हाँ,
अभी दिवाली का मौसम बीत चुका है, होली का मौसम भी आएगा।
हम्म
होली में एक नेताजी हमारे गांव पधारे, लोगों ने उन पर भांति भांति के रंग डारे, लेकिन उन पर कोई रंग चढ़ नहीं रहा था।
हम्म, क्या बात, हम्म हम्म
ये देख लोगों का आश्चर्य बढ़ रहा था।
हम्म
नेताजी बोले, नाहक हो रहे हो परेशान, अरे हम तो इस दुनिया में एक अजूबे हैं, भ्रष्टाचार के रंग में इस कदर डूबे हैं कि हम पर कोई रंग चढ़ ही नहीं पाएगा, यदि चढ़ा भी तो तुरंत ही उतर जाएगा।
हम्म, हाँ, हाय हाय भाई बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छे, वाह।
होली में एक नेताजी हमारे गांव पधारे, लोगों ने उन पर भांति भांति के रंग डारे, लेकिन उन पर कोई रंग नहीं चढ़ रहा था।
हम्म हम्म
ये देख लोगों का आश्चर्य बढ़ रहा था। नेताजी बोले, नाहक हो रहे हो परेशान, अरे हम तो इस दुनिया में एक अजूबे हैं, भ्रष्टाचार के रंग में इस कदर डूबे हैं कि हम पर कोई रंग चढ़ ही नहीं पाएगा, यदि चढ़ा भी तो तुरंत ही बदल जाएगा।
हाँ,
इसे गलत न समझे आप, क्योंकि रंग बदलने के मामले में हम हैं गिरगिट के भी बाप, हम हैं गिरगिट के भी बाप, हम हैं गिरगिट के भी बाप।
आय हाय भाई, वाह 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 वाह,
सरकार पर अक्सर आरोप लग जाते हैं कि वो विकास विकास नहीं करती है, विकास के काम नहीं करती है।
हम्म। हम्म।
मैं एक छोटी सी छड़काव रखता हूँ, देखिएगा कि विकास के नाम पर सरकार पहले एक पुलिया बनवाती है।
हम्म हम्म, स्वागत। क्या बात वाह।
ये पुल पुलिया विकास के प्रतीक हैं।
हम्म हम्म
सरकार विकास के नाम पर पहले एक पुलिया बनवाती है, फिर कुछ ही दिनों में दोनों ओर एक बोर्ड लगवाती है, पुलिया कमजोर है कृपया धीरे चलें।
हाँ। हम्म। हाँ हाँ भाई क्या बारीक व्यंग है वाह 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 क्या सच्चाई कह दी।
सरकार विकास के नाम पर पहले एक पुलिया बनवाती है, फिर कुछ ही दिनों में दोनों ओर एक बोर्ड लगवाती है, पुलिया कमजोर है कृपया धीरे चलें।
हाँ।
और उसे मालूम है धीरे चलने में आपको बेहद कष्ट होता है, इसलिए एक और बोर्ड लगवाती है जो पुता होता सफ़ेद है, उस पर काले रंग से लिखा रहता है कष्ट के लिए,
हाँ हाँ भाई बहुत बढ़िया क्या मैनेजमेंट है वाह वाह वाह।
कष्ट के लिए खेद है, कष्ट के लिए खेद है।
हम्म।
एक छोटे छड़का और सुनिएगा, आप लोग बहुत अच्छा सुन रहे हैं, मैं सुनाता हूँ।
स्वागत है। हम्म। स्वागत।
झमुआ को एक झूठे मुकदमे में दरोगा ने जेल भिजवाया।
हम्म। हम्म।
उसकी माँ का चेहरा उतर आया, लेकर चेहरा उदास गई दरोगा के पास, रोई और गिड़गिड़ाई, पर दरोगा ने दी कानून की दुहाई, मैं पुलिस वाला हूँ, कानून का रखवाला हूँ।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म।
झमुआ के झूठे मुकदमे में दरोगा ने जेल भिजवाया, उसकी माँ का चेहरा उतर आया, लेकर चेहरा उदास गई दरोगा के पास, रोई और गिड़गिड़ाई, पर दरोगा ने दी कानून की दुहाई, मैं पुलिस वाला हूँ, कानून का रखवाला हूँ।
हम्म।
लेकिन उसकी माँ का कोई पुण्य काम कर गया, मुकदमे की सुनवाई एक ईमानदार जज कर गया, तो झमुआ जब कोर्ट से हुआ बाइज्जत भरी, तो उसकी माँ जज को देकर आशीर्वाद बोली, हे जज साहिब तुम खूब नाम कमाओ, ईश्वर करे तुम दरोगा बन जाओ।
हाँ हाँ।
हे जज साहिब तुम खूब नाम कमाओ, ईश्वर करे तुम दरोगा बन जाओ। एक और व्यंग देखिएगा, मैं कोशिश करता हूँ राजनीति को जोड़ने की ओर कि इसका शीर्षक है कविता का कुर्सी की साधना।
स्वागत। हम्म। हम्म हम्म क्या बात।
नहीं, कुर्सी की तरफ जाएं तो कैसे जाएं, क्या करें।
हम्म हम्म।
यदि आप कुर्सी पाना चाहते हैं तो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए कि यदि आप यदि आप राजनीति में आना चाहते हैं तो क्या करना चाहिए, इस बात को पॉइंट रखे ध्यान में रखते हुए फिर मेरी रचना को सुनिएगा।
हम्म क्या बात है। हम्म। हम्म।
यदि आप राजनीति में आना चाहते हैं तो इसके लिए ज़रूरी है आप किस या तो हो आप अपराधी, या तो आप अपराधी तिकड़मी दंदफंदी धोखेबाज, या फिर हो अपने इलाके के सरताज।
हम्म। आहा।
यदि आप नहीं हैं कुछ भी तो इसके लिए भी कुर्सी विज्ञान ने सुविधा दी, आप किसी कुख्यात नेता से संपर्क साधें।
आहा, कुख्यात आहा आहा कुख्यात का जवाब नहीं।
कुख्यात पर ध्यान रखिएगा। यदि आप राजनीति में आना चाहते हैं तो हो आप तिकड़मी दंदफंदी धोखेबाज, या हो अपने इलाके के सरताज।
हम्म।
यदि आप हैं नहीं कुछ भी तो अपराधियों से संबंध आपका घनिष्ठ हो, ऐसे अपराधी जिनका नंबर वरिष्ठ हो, यदि नहीं है कुछ भी तो इसके लिए भी कुर्सी विज्ञान ने सुविधा दी, आप किसी कुख्यात नेता से संपर्क साधें, स्पष्ट कर दें अपने इरादे, वो आपको कूटनीति सिखाएगा, शैतानी सिखाएगा शैतानी चाल, वो आपको कूटनीति सिखाएगा, सिखाएगा शैतानी चाल, आपको बनाएगा किसी थाने का दलाल, आपके रास्ते अर्थगामी हो जाएंगे, आप पक्के नमक हरामी हो जाएंगे।
हम्म। आहा आहा। बहुत बढ़िया भाई वाह
आप किसी कुख्यात नेता संपर्क साधें, स्पष्ट कर दें अपने इरादे, वो आपको आपस में लड़ाने की कला भी सिखाएगा, आपको अनछुए बवाल भी सिखाएगा, आपको सिखाएगा कूटनीति शैतानी चाल, आपको बनाएगा किसी थाने का दलाल, आपके रास्ते अर्थगामी हो जाएंगे, आप पक्के नमक हरामी हो जाएंगे, आप पक्के नमक हरामी हो जाएंगे। और सोकर उठें देर से, फिर काफ़ी समय मोबाइल पर बिताएं और वेटिंग रूम में बैठी जनता को पाँच मिनट में आता हूँ कहकर पाँच घंटा लगाएं।
बहुत बढ़िया।
वेटिंग रूम में बैठी जनता को पाँच मिनट में आता हूं कहकर पाँच घंटा लगाएं और फिर आकर उस जनता को पाँच मिनट में निपटाएं। कुछ को झूठे वादे, कुछ को फर्जी पत्र, कुछ को फर्जी फोन, कुछ को फिर मिलने का मंत्र, कुछ को फर्जी वादे, कुछ को फर्जी पत्र, कुछ को फिर फिर से मिलने का, कुछ को फर्जी फोन, कुछ को फिर से मिलने का मंत्र।
हाँ हाँ हाँ।
यदि यहाँ तक जब आप पहुँच जाएंगे तो आप कुर्सी पर जाने के पात्र हो जाएंगे।
बहुत बढ़िया, वाह वाह वाह, क्या व्याख्या है, वाह वाह।
यहाँ तक जब आप पहुँच जाएंगे तो कुर्सी तक आने के पात्र हो जाएंगे। फिर रिश्वत के आचमन से खुद को करके पवित्र, चापलूसी का अर्घ चढ़ाएं, अनाचार के अक्षत मिलाएं, दलाली की रोली लगाएं, मक्कारी के फूल चढ़ाएं, चरित्र बेईमानी का लगाएं भोग, भ्रष्टाचार का बनेगा सुंदर योग, चरित्रहीनता की वेदी बनाकर उसमें ईमान आदि, चरित्रहीनता की वेदी बनाकर उसमें गुंडई की अग्नि जलाएं, फिर ईमान आदि की बलि देकर उसमें आत्मा का कर दे हवन, तब तब पूरा होगा कुर्सी साधना का जतन, कुर्सी साधना का जतन।
बहुत अच्छे।
धन्यवाद।
नहीं नहीं नहीं।